Hello students, welcome to my channel pointourclasses. तो आज हम बात करने वाले हैं Lab Attendant वाले पेपर में प्राथमिक चिकित्सा व उपचार। तो प्रयोगशाला से रिलेटेड जो भी मैटर है वो कंप्लीट कराने की आज कोशिश करने वाले हैं। तो पहले की अगर वीडियो नहीं देखी तो उसको जाके जरूर देखना। रीजनिंग की भी वीडियो कराई गई है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पेपर के अंदर पूछे जाएंगे, एक से दो क्वेश्चन आएंगे आएंगे। प्राथमिक चिकित्सा का मतलब ये है कि कभी भी कोई भी दुर्घटना हो जाती है तो जल्दी से जल्दी जो भी हम कह सकते हैं पेशेंट है उसको सही करने के लिए या उसको दुर्घटना से बचाने के लिए जो उपचार किया जाता है उसको कहते हैं प्राथमिक चिकित्सा या प्राथमिक उपचार। तो अब क्या-क्या हो सकता है अगर आप प्रयोगशाला के अंदर काम कर रहे हैं तो देखिए, सबसे पहला है दग्ध। प्रयोगशाला में दग्ध मतलब बर्न्स, मतलब कि कभी भाप, गर्म जल, अम्लों द्वारा तथा क्षारों द्वारा हो सकते हैं। मतलब कि हाथों के ऊपर क्या है, हम कह सकते हैं काला काला सा हो सकता है, जैसे कि अपने गर्म हाथ पे लग जाता है कुछ तो हाथ काला पड़ जाता है, उस तरीके से। इनमें प्रत्येक के कारण होने वाले दग्धों के प्राथमिक उपचार अलग-अलग होते हैं। क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है कि दग्ध होने के क्या-क्या उपचार हैं, ऑप्शन दे सकता है। भाप तथा गर्म जल के कारण उत्पन्न दग्ध के प्रभावित भाग को ठंडे बहते हुए जल से धोना चाहिए। सबसे पहले पानी से धो लो उस स्थान को ठंडे पानी से, बर्फ का यूज नहीं करना चाहिए। एक बार जब प्रभावित भाग ठंडा पड़ जाए तो धीरे-धीरे उसे साफ कपड़े से सुखाने के पश्चात रोगाणुरोधक मरहम लगाएं, मतलब कि कोई क्रीम लगा दें वहां पे, एंटीसेप्टिक। अम्ल से उत्पन्न दग्ध के लिए जख्म तथा प्रभावित भाग को जल से धोकर उस पर सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट का तनुविलयन डालिए, मतलब कि सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट को मिला के, कार्बोहाइड्रेट को मिला के उसके ऊपर डाल दें। घाव को पुनः जल से धोइए और साफ कपड़े से सुखा दीजिए और एंटीसेप्टिक क्रीम लगा दें। अगर क्षार गिर जाता है अगर आपके हाथ के ऊपर, उसे धोइए घाव से, क्षार निकल जाए, प्रभावित भाग को साफ कपड़े से शुष्क करके साफ करके मतलब उसको एंटीसेप्टिक क्रीम लगा दें, मतलब पानी का यूज नहीं करना है क्षार वाले में। उसके बाद में कांच से उत्पन्न काट या व घाव, मतलब कि अगर कांच का यूज कर रहे हैं और आपके हाथ के ऊपर चीरा लग जाता है तो चीरा लगने के बाद आपने क्या करना है, उसको पहले ठंडे जल से धोएं, जहाँ पे भी कटा है वहां पे रुई रखें, रुई के बाद जो आपका खून अगर बह रहा है हाथ से तो उसको रोकने की कोशिश करें, और जैसे ही रुक जाए या नहीं रुक रहा तो भी उसके ऊपर क्रीम लगा के उसके ऊपर पट्टी कर लें और डॉक्टर के पास ले जाएं। क्योंकि कभी भी कांच से या लोहे से अगर आपके हाथ के ऊपर चीरा लगता है तो डॉक्टर से जरूर संपर्क करना चाहिए। आंखों में क्षति, कोई भी अगर आप काम कर रहे हैं तो उसके बीच में आंखों को ठंडे जल से धो लो, आंखों को मलना नहीं है। अगर आपकी आंखों में कोई धुआं चला गया या कुछ भी चला गया है तो आप आंखों को ठंडे जल से धो लें, बट उसको बार बार मले नहीं। मलने का मतलब यह है कि आंखें लाल हो जाएंगी अगर बार बार मलोगे तो। डॉक्टर का परामर्श लें। अग्नि, मतलब कि अगर आपके कपड़ों पे आग लग जाए तो क्या है, इधर उधर भागे नहीं, फर्श पे लेट के लुढ़कते रहें ताकि जो भी आग लगी हुई है वो गायब हो जाए या खत्म हो जाए। और जहाँ पे भी आग लगी है, गैस बर्नर को बुझा दें फटाफट। गैस जो भी पात्र रखे हैं आसपास उसको दूर कर दें, रसायनों को दूर ले जाएँ, क्योंकि कहीं भी रसायन के साथ आग संपर्क में आ गई तो आग लगने का खतरा और ज़्यादा बढ़ जाएगा। भीगे कपड़ों से पात्र के मुँह को बंद करें, मतलब कि गिल्ला कपड़ा होना चाहिए, उसको डब्बे को ढक दें ताकि आग उससे बाहर ना आए। और अग्नि शामकों का यूज़ करना चाहिए। उसके अलावा अगर शॉर्ट सर्किट हो जाता है विद्युत परिपथ में तो आपने क्या करना है, उसके स्विच को जल्दी से बंद कर दें और उसके ऊपर रेत फेंक दें, क्योंकि वो तारे हैं, तारों के ऊपर अगर रेत फेंकेंगे तो सही रहेगा। कपड़ा नहीं, कहीं गिल्ला कपड़ा फेंक दो उसके ऊपर तो आपको ही नुकसान होगा, क्योंकि गिल्ले कपड़े से भी करंट फैलता है। गैसों का अंतःश्वसन, मतलब कि अगर गैसें हैं इतनी सारी आपके सामने खुली होती है, ये नहीं कि उसके आगे जाके उसको सांस ले लें, उसको हमेशा ही दूर से सूंघना चाहिए, मतलब पास नहीं, पास से नहीं सूंघना। अगर बाय चांस मान लो किसी ने सांस ले ली और उसके अंदर शरीर के अंदर गैस प्रवेश कर गई, उसको फटाफट हवा में ले जाएँ, गहरी सांस दिलाएँ और उसे अमोनिया की वाष्प सुंघाएँ, क्योंकि अमोनिया गैस एक ऐसी है जिसके कारण उसके अंदर जो जो भी उसने गैस का सुंघाई किया या सूंघा है जिसको, उसका दूर हो जाएगा, ठीक है, वो गैस खत्म हो जाएगी, क्योंकि वो जो है उसके अंदर फलों का रस होता है अमोनिया के अंदर, उसको बाद में नींबू रस पिला दें, उससे क्या है कि अम्लीय वाष्प का अंतःश्वसन हो जाएगा, जो भी खुशबू उसने सूंघी है तो वो गायब हो जाएगी। उसके बाद में जैसे अगला है तो प्रयोग का अभिलेखन। अभिलेखन का मतलब क्या होता है कि जो भी अब प्रयोग किया है उसकी रिपोर्ट जरूरी है तैयार करना, रिकॉर्ड जरूरी है तैयार करना और कार्य लिखना कि किस किस तरह से क्या क्या रसायन को मिलाया है, जिसके बाद ये प्रयोग हुआ है, उसके सारे चरणों का लिखना है। सारे चरण लिखने के बाद उसके सारे परिणाम बताने हैं कि क्या क्या परिणाम इससे आया है। प्रयोग की जो रिपोर्ट है उसके ऊपर शीर्षक जरूर बताना है ताकि वो सही ढंग से समझ में आ सके। उसका नमूना नीचे सुझाव के लिए दिया गया। उद्देश्य क्या है, इसमें जो प्रयोग है उद्देश्य, उसके उद्देश्य लिखने बहुत ज़्यादा ही जरूरी हैं। उसके बाद में आता है सिद्धांत। तो जितने भी सिद्धांत या नियम है उनको व्याख्या करनी चाहिए उनकी, और उसको प्रयोग पे आधारित किया जाना चाहिए और बार बार सत्यापित करके देखना चाहिए कि जो भी मैंने नियम लगाया वो सही ढंग से काम कर रहा है नहीं कर रहा। जितनी भी सामग्री है उसका सही ढंग से यूज किया जाना चाहिए। जितनी भी उपकरण है वो आपको वहाँ पे लिखने चाहिए, आपकी जो नोटबुक है जिसके बीच में आप प्रैक्टिकल कर रहे हैं। उसके बाद में कार्य विधि, कोई भी काम अगर आपने ख़त्म किया है तो उसको ख़त्म करने से पहले जैसे जैसे स्टार्ट किया था वहाँ से लिखना स्टार्ट करें और जैसे जैसे आपने उसका ख़त्म किया है उसको लिखना चाहिए। उसके बाद में प्रेक्षण, प्रयोग समय, प्रयोग संपन्न करते समय सभी प्रेक्षणों को पूर्णत व उचित ढंग से नोटबुक में रिकॉर्ड रखना चाहिए और उनके जितने भी आरेख हैं, कथन है या संयोजन के रूप में जैसे भी प्रस्तुत किया है वो सही ढंग से होना चाहिए। त्रुटिपूर्ण रिकॉर्ड हो गए तो उन्हें मिटाना नहीं चाहिए, मतलब कोई गलती होगी तो उसको मिटाओ मत, बाद में टीचर से उसको सेट करवा लो। उन्हें एक रेखा खींचकर काट जा, काटा जा सकता है तथा सही प्रेक्षण लिखे जा सकते हैं। ये नहीं कि बार बार उसके ऊपर कटिंग करते रहो, इससे क्या कॉपी खराब हो जाएगी। सभी मापनों को उनके उचित मात्रकों सहित व्यक्त किया जाना चाहिए, मतलब कि अगर किसी के पीछे कैल्विन लिखा है या फ़ारेनहाइट लिखा है तो वो लिखना चाहिए, डिग्री सेंटीग्रेड लिखा है तो लिखना चाहिए। उसके बाद में आता है परिकलन। यदि किसी प्रयोग के परिमाण को प्राप्त करने के लिए प्रेक्षणों पर आधारित परिकल्पनों परिकलनों की आवश्यकता है तो आंकड़ों को भरने के लिए सही सूत्रों व मात्रकों का प्रयोग करना चाहिए, मतलब कि सही मात्रक का यूज करना चाहिए। और जितने भी प्रयोग है, ग्राफ का यूज हो रहा है तो ग्राफ को भी उसके बीच में लगाना चाहिए। उसके बाद में परिणाम और परिचर्चा, मतलब कि जो भी परिणाम है या उपलब्धि है जो भी है उसको सरल और स्पष्ट भाषा में लिखना चाहिए। सावधानियां व त्रुटि के स्रोत, जितनी भी सावधानियां उनको नोट करना चाहिए कि क्या क्या सावधानियां हमें करनी है, प्रयोग करते समय हमें क्या क्या सावधानियां करनी है, वो चीजें भी आपके पास होनी चाहिए। एक प्रयोग अगर आपने कर लिया तो उस कॉपी को, मतलब एक प्रयोग को स्टार्टिंग में और एंडिंग में पॉइंट लिख देना चाहिए कि यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, यहाँ पे खत्म हो रहा है, तो पहला प्रयोग खत्म हो चुका है। उसके बाद में दूसरा प्रयोग स्टार्ट करना चाहिए। उसके लिए आपको सही ढंग से जो प्रयोग की प्रकृति है, जो उपलब्ध प्रकरण है और जो सुविधाएं मिली हैं उसके ऊपर निर्भर होना चाहिए। ये नहीं कि कुछ ना कुछ मिलाते रहो, जितनी त्रुटियां हो कम से कम करो, कोई भी नकली उपकरणों का यूज मत करो, क्योंकि अगर आप नकली उपकरणों का यूज करेंगे, आप बेफालतू के कोई भी रसायन को मिक्स करेंगे तो आपको ही नुकसान हो सकता है। और जितना भी आपने लिखा है वो तो आपने करना ही करना है, और नया प्रयोग अगर आप करते हैं तो उसको नए पृष्ठ से स्टार्ट करना चाहिए। तो आज की वीडियो यहाँ पे होती है समाप्त। तो thanks for watching my video, thank you.